Hello students of jac board, आज आपके सामने हम लेके आए हैं मॉडल सेट क्वेश्चन पेपर्स का पार्ट टू। तो जिन लोगों ने पार्ट वन नहीं देखा है, पहले चैनल में जाके आप पार्ट टू देखेंगे english core का मॉडल क्वेश्चन पेपर सॉल्यूशन। तो objective question number one to thirty already आपको बता दिया गया है। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी वन से आगे बढ़ेंगे। तो जैसे आप Subjective पार्ट में आते हैं क्लास ट्वेल्व के प्यारे बच्चों, तो आप वहाँ पे पाते हैं क्या, Subjective क्वेश्चंस में सबसे पहला एक कॉम्प्रिहेंशन आपको मिलेगा। तो कॉम्प्रिहेंशन का आंसर क्या होगा वो तो आपको बताया ही जाएगा, साथ में बताया जाता है कि आंसर को ढूंढते कैसे हैं, आंसर को बनाते कैसे हैं। तो चलिए, सिर्फ आंसर बताना मेरा उद्देश्य नहीं होगा, आंसर कैसे बनता है ये भी बताना मेरा उद्देश्य होगा। तो आइए सीखते हैं, समझते हैं और प्रैक्टिस करते हैं। तो जैसे ही आप रीडिंग सेक्शन में आते हैं, पहला काम आपको क्या करना है, सबसे पहले क्वेश्चन के लिए नीचे आ जाएंगे। मीन्स एक्सट्रैक्ट को ऊपर डायरेक्ट नहीं पढ़ेंगे। आप जो यहाँ पे क्वेश्चंस देख रहे हैं थर्टी वन, थर्टी टू, ऐसा करके थर्टी एट तक क्वेश्चन दिखेगा। पहले इस क्वेश्चंस को पढ़ के आपको मीनिंग ड्राइव कर लेना है कि आखिरकार मैं जो गद्यांश पढ़ने जा रहा हूँ उस गद्यांश के अंदर मुझे मिलने क्या वाला है। तो क्वेश्चन देखते हैं, where was the author going, मतलब वो कहीं जा रहे हैं। Where was the forest rest house, forest का रेस्ट हाउस कहाँ था। How did the group manage to get there, group वहाँ पहुँचा कैसे। Which creature did they see first, सबसे पहले कौन से क्रिएचर प्राणी वहाँ पे दिखे। Who were the star of the show, वहाँ पे सबसे सुंदर सबसे अच्छा कौन था। What does the author mean by the magnificence of nature, ये तो वर्ड मीनिंग वाली बात है, तो इसकी मीनिंग आपको बतानी है। How are the kingfishers and the open billed storks described, kingfisher और ओपन बिल्ड स्टॉक्स पक्षियों को किस तरह से बताया गया है। What did the chital deer and the wild bird doing when the motor boat went past them? तो यहाँ पे चीतल, डियर, बोअर, पक्षी, इन सब से पता चल रहा है कि जंगल है, नाव है, जानवर है, पक्षी हैं। तो इतना जब आप समझ के उसके बाद आप कॉम्प्रिहेंशन पढ़ेंगे तो आपको कॉम्प्रिहेंशन बहुत ही आसानी से समझ में आएगा। इसके बाद स्टेप टू है, आपको क्वेश्चन पढ़ने के बाद कॉम्प्रिहेंशन को लाइन बाय लाइन पढ़ते जाएंगे और जो भी चीज़ आपको इम्पोर्टेंट समझ में आता है, जैसे लाइन आप कुछ भी पढ़ रहे हैं, आपको इम्पोर्टेंट जो भी समझ में आएगा कि ये आखिरकार कहाँ की है बात, तो ये जगह दिख रही है, कहाँ पे है, तो उड़ीसा में है। इसी तरह से जो भी आपको इम्पोर्टेंट लगता है कि जैसे क्रोकोडाइल वहाँ पे बास्क कर रहा है सन में, बास्क मतलब धूप सेकना, तो जो भी इम्पोर्टेंट आपको दिखेगा आप उसको अंडरलाइन करते जाएंगे पढ़ते पढ़ते, आंसर्स आपको वहीं से मिलने के चांसेस हाई रहेंगे। क्वेश्चन ऑलरेडी आप पढ़े हुए हैं।
अब ये करने के बाद फाइनल आता है स्टेज थ्री, जहाँ पे हम क्वेश्चंस का आंसर करते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आंसर यानी सिक्स, तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि सारा आंसर नहीं कर देना है। वहाँ पे क्या करना है आपको, कोई छः क्वेश्चन ही आपको करना है, ठीक है, और इसके लिए आपको मिलेंगे ट्वेल्व मार्क्स। तो अब मैं आंसर बताता जा रहा हूँ, आप उसको देखते जाएंगे। What was the author, sorry, where was the author going? The author was going to Bhitarkanika wildlife sanctuary in Odisha. ठीक है, तो ये ऊपर मैंने अंडरलाइन भी किया था, तो जो भी इंपॉर्टेंट है वो अंडरलाइन तो हम कर ही लेते हैं। आंसर लिखने के बाद भी आप ऐसे अंडरलाइन कर सकते हैं। Question number two, where was the forest rest house? Forest rest house आखिरकार कहाँ था? It was in the heart, heart मतलब क्या था, बिल्कुल बीचों बीच ऑफ द मैंग्रोव फॉरेस्ट। तो मैंग्रोव फॉरेस्ट के बिल्कुल बीचों बीच था रेस्ट हाउस। अगले क्वेश्चन में आते हैं number three, how did the group manage to get there? तो ये ग्रुप आखिरकार वहाँ पे पहुँचा कैसे? तो इसका आंसर है आपका the motor boat was hired. तो एक मोटर बोट जो है किराए पे रखा गया टू गेट देयर, और ग्रुप वहाँ पे पहुँचती है। Which creature did they see first? तो मैंने अंडरलाइन किया था ऊपर, आपको ध्यान होगा। They found a large crocodile basking in the sun. उन्हें एक बड़ा सा मगरमच्छ दिखता है जो धूप सेक रहा था। Who were the stars of the show? Answer है the kingfisher birds were the stars of the show. तो सबसे खूबसूरत जो वहाँ पे दिखा ऑथर को वो था किंगफिशर बर्ड्स। आगे देखते हैं question number thirty six, what does the author mean by the magnificence of nature? प्रकृति की खूबसूरती से क्या समझते हैं? तो आंसर सिंपल है, ब्यूटी। आंसर बन जाएगा it means the beauty of the nature. तो अभी मैंने आपको जो छोटा छोटा आंसर बताया, तो आप कहेंगे क्या सर इसमें दो में दो मिल जाएगा? तो मेरा आंसर होगा कि ज़्यादा अच्छा होगा कि इसके आसपास का सेंटेंसेस और एक दो आप लिखेंगे जो उसको सपोर्ट कर रहा है। तो क्योंकि वीडियो यहाँ पे मुझे शॉर्ट बनाना है, ज़्यादा लंबा आपका समय नहीं लेना चाहूँगा, इसलिए मैंने आंसर थोड़ा छोटा रखा है। लेकिन जो एवरेज बच्चे हैं, एवरेज बच्चों के लिए ये आंसर्स बिल्कुल सटीक है। टू द पॉइंट आंसर आप लिखते हैं तो आपको अच्छा मार्क्स डेफिनेटली मिलेगा। अब आगे का आंसर देखिए, थोड़ा सा मैंने लंबा किया है, इतना लंबा अगर आप लिख सकते हैं टू मार्क्स के लिए तो ज़्यादा अच्छा होगा। How are the kingfishers and the open billed storks described? तो किंगफिशर और ओपन बिल्ड स्टॉक्स को किस तरह से डिस्क्राइब किया गया है? आंसर है the kingfishers are described as the stars of the show. ठीक है, उनको सबसे खूबसूरत बताया गया है। And the open billed storks are described as standing sentry like. तो ये जो है सेंट्री के जैसे खड़े हैं। कौन? Open billed storks.
Question number 38 में आते हैं, What were the cheetal deer and the wild boar doing when the motor boat went past? तो जब मोटर बोट बगल से गुजरी तो ये दोनों जानवर क्या कर रहे थे? Answer, the wild boar was searching for succulent roots. तो ये आप लाइन जब पढ़ेंगे अंदर आपको ढूंढना होगा, कीवर्ड है आपका वाइल्ड बोअर। वाइल्ड बोअर के आसपास खोजिएगा कि वो क्या कर रहा था, तो वो स्कलेंट रूट्स को ढूंढ रहा था। और चीतल क्या कर रहा था, कीवर्ड आपका चीतल हो गया, वो delicately browse on the fresh corpse of the leaves, ये काम कर रहा था। तो इस तरह से हम उसको आंसर को प्रेजेंट करते हैं। कोई भी दो क्वेश्चन जो आपको टफ लगे आप उसको छोड़ दीजिएगा। अगला आते हैं, इस बार आपका क्या है, कोई भी छः आंसर्स आपको बनाना है, ठीक है, और उसके लिए आपको थ्री थ्री मार्क्स मिलना है, एटीन मार्क्स मिलना है। तो इस चीज़ पे ध्यान देते हैं। तो एक एक करके मैं सारा आंसर्स बताता हूँ। तो जिन बच्चों को नोट मेकिंग नहीं आता है, समरी राइटिंग नहीं आता है, तो मैं स्टेप बाय स्टेप सब कुछ आपको बताऊंगा। तो मेरा मकसद सिर्फ आंसर बताना नहीं, आपको पढ़ाना, सिखाना, समझाना है कि किस तरह से आखिरकार आंसर्स को डील करते हैं और आर्टिकल कैसे लिखे, रिपोर्ट कैसे लिखे, नोट मेकिंग कैसे बनाएं, ये सब कुछ आपको मैं शॉर्ट में बताता भी चलूँगा। तो पहला क्वेश्चन जो हमें यहाँ मिलने वाला है, गद्यांश का मैंने बताया था कि आपको गद्यांश बाद में पढ़िएगा, पहले उसके नीचे क्वेश्चन क्या आता है वो पढ़िए। तो क्वेश्चन है आपके सामने यहाँ question number 39, on the basis of your reading of the above passage make a note on it. तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि आपको नोट मेकिंग बनाना है। You may use headings, और आप उसके लिए क्या-क्या चीज़ यूज़ कर सकते हैं, तो हेडिंग्स यूज़ कर सकते हैं, सब हेडिंग्स यूज़ कर सकते हैं और एब्रीविएशंस यूज़ कर सकते हैं। तो क्या-क्या ये होता है आपको बता दें। तो इसका स्टेप्स अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि नोट मेकिंग आखिरकार बनता कैसा है। तो सबसे पहला काम इसमें जो है, आप इस गद्यांश को, इस कंप्रीहेंशन को अच्छे से पढ़ेंगे। अच्छे से पढ़ लेने के बाद इस गद्यांश के लिए एक प्यारा सा टाइटल सोचेंगे, ठीक है, और पूरे गद्यांश को 3 से 5 पॉइंट्स में डिवाइड कर देंगे और हर पॉइंट के लिए हम 2 से 4 सब पॉइंट्स देते हैं। अगर आप बात एक बार में समझ गए तो बहुत अच्छी, नहीं तो आप वापस बैक जाके मेरी बात को दोबारा सुन लें, ठीक है। तो अब यहाँ पे आते हैं कि आपने इसको एक बार अच्छे से पढ़ लिया और एक प्यारा सा हेडिंग इसका चुन लिया। जैसे मैंने हेडिंग चुना यहाँ पे, हार्मनी विथ नेचर, प्रकृति के साथ सामंजस्य। तो ये कहलाता है आपका टाइटल। ये जो आप देख पा रहे हैं ये क्या है, टाइटल। और यहाँ पे जो आपको ए बी सी ये जो आपको दिख रहा है ये आपका है पॉइंट्स। और नीचे जो आपको 1 2 3 दिख रहा है, 1 2 दिख रहा है, ये आपका क्या है, सब पॉइंट्स। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप नोट बनाते हैं तो आपका एक प्रॉपर हेडिंग होगा ऐसा, और फिर पॉइंट्स ए बी सी और सब पॉइंट्स 1 2 3 में आपको इसको डील करना है। और नीचे जो है आपको एब्रीविएशन बॉक्स बनाना है, पर एब्रीविएशन बॉक्स बनाने के लिए आपको क्या करना होता है कि एब्रीविएशन यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए कुछ एब्रीविएशन जो यूज़ किया है, कम से कम 4 से 6 होने चाहिए। यहाँ पे फर्स्ट है रीजंस, और यहाँ पे आप देख सकते हैं झुंड में 3 है, एसेंशियल, फर्स्ट और एंड के लिए, ठीक है। तो इस तरह का पॉइंट और सब पॉइंट लिखते वक्त आप एब्रीविएशंस का यूज़ ज़रूर करेंगे, और ये इजीली अंडरस्टूड एब्रीविएशंस या कि शॉर्ट फॉर्म्स होने चाहिए। अब देखिए आपने पूरा पढ़ लिया, आपने टाइटल दे दिया, आपने पॉइंट्स दिया, रीजन टू कंजर्व नेचर, और उसको सपोर्ट करने के लिए 3 सब पॉइंट्स दिया। फिर दिया नंबर बी में बैलेंस्ड इकोसिस्टम, उसको सपोर्ट करने के लिए 2 पॉइंट दिए। तो ये 3 होगा, 2 होगा, 4 होगा, फिक्स नहीं है, आपके ज़रूरत के हिसाब से आप देते हैं, कभी 2 भी होगा, कभी 3 भी होगा, 4 भी आप दे सकते हैं। फिर नंबर सी में इंपॉर्टेंस ऑफ रेन फॉरेस्ट, तो यहाँ इंपॉर्टेंस को आप देखिए, इसको मैंने फिर से शॉर्ट फॉर्म में यूज़ किया है ना, और ये जो शॉर्ट फॉर्म्स हैं उसको मैंने यहाँ पे आप देख सकते हैं दर्शाया है, जितना भी शॉर्ट फॉर्म यूज़ हुआ है। यहाँ पे आप की बॉक्स या एब्रीविएशन बॉक्स लिख के सारे शॉर्ट फॉर्म्स को पहले, जैसे आप यहाँ देखिए इंपॉर्टेंस मैंने लिखा है शॉर्ट फॉर्म, फिर डैश देके उसका फुल फॉर्म लिखते हैं। ये पूरा काम कंप्लीट करने के बाद इसको बॉक्स में कैसे बंद करते हैं वो आप देख लीजिए। एक बड़े से बॉक्स के अंदर पहले टाइटल, पॉइंट, सब पॉइंट्स और सबसे नीचे ये की बॉक्स, ठीक है। तो ये देने के बाद जो है आपका पूरा का पूरा नोट मेकिंग का काम कंप्लीट होता है। अब आगे बढ़ते हैं समरी राइटिंग। ये बड़ा आसान होता है। समरी राइटिंग में आपको क्या करना है, जो ऊपर आपने नोट बनाया है उसी को आप सेंटेंस फॉर्मेशन में लिखते हैं और एक अच्छा सा हेडिंग देके उसको अपने शब्दों में अगर आप लिख पाएँ तो बहुत अच्छी बात, आसान शब्दों में, नहीं तो ऊपर से ही लाइंस को जो है आप लेके मदद करके, मदद लेके ऊपर की लाइन से आप इसको बनाएंगे, ठीक है। और पूरा लिखने के बाद पहले आप एक टाइटल देंगे, जैसा यहाँ पे आपको एक टाइटल दिख रहा है the balance of nature, प्रकृति का सामंजस्य, वहाँ पे हार्मनी यूज़ किया था, यहाँ पे बैलेंस यूज़ कर दिया। और इसके बाद जो है पूरा 80 वर्ड्स के आसपास लिखने के बाद आप इसको कोशिश करें कि बॉक्स में बंद कर दे, ठीक है। नहीं भी किया समरी राइटिंग में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर अगर आप इसको बॉक्स में बंद कर देते हैं तो ये दिखने में अच्छा दिखता है। तो यह हो गया आपका समरी राइटिंग 3 मार्क्स का। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 41 के पास। हाँ, आप स्क्रीनशॉट्स लेके आंसर्स को देख लें, समझ लें, ठीक है।
You are Virat Advika, the head boy girl of S S plus two high school Silli. Your school is organising a tour to Netarhat. Write a notice inviting the students who are willing to go the tour in not more than 50 words. तो एक भ्रमण पे जाना नेतरहाट और आपको नोटिस निकालना है बच्चों के लिए कि बच्चे जान जाए, समझ जाएं कि क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है। तो नोटिस का फॉर्मेट देखिए, यहाँ पे आपको ऊपर में चार चीज़ें दिख रही हैं। सबसे पहला क्या चीज़ है, एक हेडिंग आपको दिख रहा है यहाँ पे, फिर नोटिस लिखा हुआ दिखेगा, फिर यहाँ डेट दिखेगा और फिर यहाँ स्कूल का नाम दिखेगा। अब यहाँ पे एक थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है कि किसी किसी बुक में स्कूल का नाम ऊपर दिखेगा और हेडिंग नीचे दिखेगा। तो यहाँ मैं आपको बता दूं कि ये दोनों ही एक्सेप्टेबल है, दोनों ही स्वीकार किया जाता है। तो जस्ट इसके नीचे मैंने और एक नोटिस लिखा है, वहाँ पे मैंने इस काम को उल्टा किया है और दोनों ही एक्सेप्टेबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब नोटिस लिखने का तरीका देखते हैं। पहले मैंने वहाँ पे दे दिया हेडिंग, फिर दिया नोटिस, फिर दिया डेट, डेट का पोजीशन और तरीका देख लीजिएगा, फिर वहाँ पे मैंने स्कूल का नाम लिख दिया। अब उसके बाद बिल्कुल सिंपल सेंटेंसेस में मैं नोटिस ड्राफ्ट कर रहा हूँ आपके लिए, तो ये स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। This is to inform all the students of our school, हमारे विद्यालय के सारे बच्चों को सूचित किया जाता है कि we are organising a tour to Netarhat, हम लोग एक भ्रमण अरेंज कर रहे हैं नेतरहाट जाने के लिए। The interested students are needed to get their names enrolled with their class teacher before fifteenth of this month. तो जो भी इच्छुक छात्र हैं, ठीक है, जो भी इच्छुक छात्र हैं वो अपना नाम चढ़वा लेंगे अपने क्लास टीचर के पास 15 तारीख के पहले इसी महीने के। ये लिख दिया मैंने सेंटेंस में। अब सब कुछ आप सेंटेंस में लिखेंगे तो ग्रामर का गलती होने का चांस होता है, इसलिए मैं यूज़ करता हूँ डिटेल्स वाला स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये जो डिटेल्स आप देख रहे हैं ना, इससे आपको सेंटेंस कम लिखना पड़ेगा और ग्रामर की गलती होने की चांसेस कम हो जाती है। तो इस डिटेल्स को आप यूज़ करके यहाँ पे कोई भी तीन इन्फॉर्मेशन जो आप देना चाहते हैं, चार भी दे सकते हैं, उसको आप यहाँ पे इस तरह से पॉइंट वाइज दे देते हैं। तो ऊपर डिटेल्स लिख देंगे जैसा आप यहाँ देख रहे हैं, फिर उसके बाद क्वेश्चन के हिसाब से डेट, फी नीडेड, साथ में क्या ज़रूरत है, तो तारीख दे दिया कब से कब तक है, फ़ी बता दिया 6000 प्रति व्यक्ति, नीडेड क्या है, एनओसी ऑफ पेरेंट्स, एनओसी मतलब क्या हो गया, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, मतलब पेरेंट्स लिखित में देंगे कि आपके बच्चे घूमने जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आखिरी लाइन जो देखते हैं लगभग हम लोग हर नोटिस में यूज़ कर सकते हैं। फॉर मोर डिटेल्स, ज़्यादा जानकारी के लिए the respective class teachers में भी कंसल्टेड, जो संबंधित वर्ग शिक्षक है उनसे मिला जा सकता है, बात किया जा सकता है। और लास्ट में जिसने लिखा है अद्विका हेडगर, ठीक है, तो लिखने वाले का नाम और उसके नीचे क्या होता है, उसका पदनाम, ठीक है, पदनाम जिसको डेजिग्नेशन बोलते हैं। यहाँ हेड गर्ल है, कहीं प्रिंसिपल भी हो सकता है, कहीं वाइस प्रिंसिपल भी हो सकता है, तो वो आप देख लीजिएगा। और पूरा का पूरा फाइनली जो है बॉक्स में बंद होता है, हेडिंग से लेके डेजिग्नेशन तक। चलिए, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर 42 में आता है, फिर से एक नोटिस है। You are David Dorothy, the secretary of cultural club of Saint Francis School Khalari. Write a notice for your school notice board inviting students to give their names for a fancy dress competition in not more than 50 words. ठीक है, तो क्वेश्चन आपने पढ़ लिया। इस बार फैंसी ड्रेस कंपटीशन के बारे में सूचना देना है बच्चों को, और यह सूचना देने के लिए हम लोग जो है नोटिस बना रहे हैं। तो सबसे पहला काम इस बार मैंने उल्टा कर दिया, स्कूल का नाम ऊपर कर दिया, मैंने कहा था कोई दिक्कत नहीं है। फिर नोटिस हमेशा बीच में रहेगा, डेट का जगह नहीं चेंज होगा, और हेडिंग मैंने इस बार नीचे लाया है। सीबीएसई इस फॉर्मेट को ज़्यादा पसंद करती है, तो आप लोग भी इस फॉर्मेट को ज़्यादा प्रेफर करें। हेडिंग नीचे आना चाहिए और हेडिंग अंडरलाइन होना चाहिए। हेडिंग के बाद सीधा लिखना स्टार्ट करते हैं notice. This is to inform all the students of our school that we are going to organise a fancy dress competition. ये सारे बच्चों को सूचित किया जाता है कि हमारा विद्यालय फैंसी ड्रेस कंपटीशन ऑर्गेनाइज करने जा रहा है। The interested students are needed to submit their names to the undersigned before fifteenth of this month. और जो भी बच्चे भाग लेना चाहते हैं वो 15 तारीख से पहले अपना नाम जमा कर देंगे। इसके बाद जैसा मैंने आपको बताया था कि डिटेल्स को यूज़ करते हैं, तो डिटेल यहाँ पे देख लीजिए। यहाँ पे डेट दिया गया है, वेन्यू दिया गया है, एंट्री फी दिया गया है, और डेट का तरीका, वेन्यू आप वहाँ पे स्कूल ऑडिटोरियम दे सकते हैं, हॉल 3 दे सकते हैं, या कुछ भी वहाँ पे रूम नंबर दे सकते हैं। एंट्री फी यहाँ पे मैंने फ्री रखा है। आगे यहाँ पे जो लास्ट लाइन मैंने आपको बताया था कि आप लगभग हर नोटिस में यूज़ कर सकते हो, लाइन को यहाँ पे मैंने फिर से यूज़ किया थोड़ा सा अलग तरीके से। फॉर फर्दर क्वारीज अंडरसाइंड में भी कॉन्टैक्टेड। यहाँ पे आपको लग सकता है कि अंडरसाइंड का मतलब क्या है। अंडरसाइंड का मतलब है अधोहस्ताक्षरी, मतलब नीचे जिसने साइन किया है ये इंसान कहलाएगा अंडरसाइंड। तो डेविड नाम, उसके नीचे उसका डेजिग्नेशन, पदनाम, सेक्रेटरी क्लब, ठीक है, जो भी है वो वहाँ पे डाल देते हैं। इस तरह से आपका नोटिस बन जाता है। तो ये दो नोटिस आपको मैंने प्रैक्टिस करा दिया, उम्मीद करते हैं आप इसको बहुत अच्छे से पढ़ लेंगे, समझ लेंगे, लिख लेंगे। अगला क्वेश्चन नंबर 43, इस बार यहाँ पे आपको मिलता है लेटर टू एडिटर। तो लेटर टू एडिटर जो है संपादक को लिखा जाता है एक खत जो अखबार में छपवाने के लिए रिक्वेस्ट किया जाता है। तो अखबार का नाम यहाँ पे आपको दिया हुआ है the express और रांची का है, और आपको कंप्लेन करना है frequent power breakdown in supply of electricity in your village. तो आपके गांव में जो है लगातार बिजली की कटौती हो रही है, उसके ऊपर आपको लेटर लिखना है। तो आंसर लिखने का तरीका देखते हैं। सबसे पहले हमें क्या करते हैं यहाँ पे सेंडर्स एड्रेस। तो आप जो यहाँ पे देख पा रहे हैं बिरसापुर पुंदाग रांची 9, ये दो लाइन का मैंने सेंडर्स एड्रेस बनाया कि किस गांव में दिक्कत है। इसके बाद डालते हैं तारीख। तारीख लिखने का तरीका देखिएगा, पहले महीना फिर तारीख फिर कॉमा देके वर्ष लिखते हैं। इसके बाद नीचे आता है रिसीवर्स एड्रेस के लिए। तो रिसीवर्स एड्रेस जो पत्र आपका पढ़ेगा वो कौन है, एडिटर महोदय पढ़ेंगे। तो the editor, उसके नीचे अखबार का नाम, उसके नीचे एड्रेस, और फिर जगह आता है सब्जेक्ट का, मतलब कि विषय। तो विषय में लिख रहे हैं regarding the frequent power cut in our village, लगातार जो बिजली कट रही है इस संबंध में। अब यहाँ पे आता है सैल्यूटेशन, सर, सर वर्ड यहाँ पे लिखा और आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे जो लेटर यहाँ पे लिखा जा रहा है, my pain urges me to write down this letter to you, मेरा जो दुख है वो मुझे बाध्य कर रहा है कि मैं आपको चिट्ठी लिखूं। In our village there is always power cut down and we hardly get 3 to 4 hours electric supply only, कि हमारे यहाँ जो है लगातार बिजली की कटौती होती है और 24 घंटे में सिर्फ 3 या 4 घंटे बिजली मिलती है। It makes our life difficult, इससे जो है हमारा जीवन बहुत ही मुश्किल से गुजर रहा है, लाइफ डिफिकल्ट बन चुका है। We have complain to the electricity board but no action has been taken, हमने बिजली विभाग को फ़ोन भी किया है, बताया भी, चिट्ठी भी लिखा है, पर कोई एक्शन नहीं लिया गया है। I request you to publish this letter of mine, मैं चाहता हूँ कि आप मेरी इस चिट्ठी को लिखें so that the concern authorities can understand the problems, कि बाद में जो है अथॉरिटीज़ <laughs> जो है इसको समझ लेंगे। योर्स फेथफुली तरुण मुंडा, और नीचे जो है नाम लिख देंगे लिखने वाले का, तरुण मुंडा जो है अपनी समस्या को रख रहे हैं तो उनका नाम आ गया। तो इस तरह से आपका लेटर टू एडिटर छोटा सा 3 नंबर का मैंने लिख के तैयार किया है। तो पहले क्वेश्चन हुआ करता था 10 मार्क्स का, 10 से घटा के किया गया 5, अब 5 से हो चुका है ये 3 नंबर का। तो आपको अपना आंसर भी थोड़ा छोटा करना पड़ेगा। नेक्स्ट आते हैं, अगला क्वेश्चन है रिपोर्ट राइटिंग। तो रिपोर्ट राइटिंग का तरीका भी समझेंगे और लिख के भी देखेंगे कैसे लिखा जाता है। The electoral literacy club of your school organise a voter awareness programme. तो सबसे पहले आपको देखना है कि किस चीज़ पे लिखना है। तो वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम हो रहा है आप ही के स्कूल में, राइट ए रिपोर्ट। तो लिखना क्या है ये पता कर लेंगे। रिपोर्ट लिखना है तो 80 से 100 शब्दों में लिखना है, तो लगभग आधा पेज का आप लिखेंगे, आपका ये काम हो जाएगा। और आपका नाम भी, नाम भी दिया हुआ है, मुकुल या मानसी, स्कूल का भी नाम दिया है, जिला school plus two high school Ranchi. तो ये सारा जानकारी आपको क्वेश्चन में ही मिल जाता है और इस सारी जानकारी का उपयोग हम लोग नीचे करते हैं ज़रूरत के हिसाब से। तो अब रिपोर्ट लिखने के लिए सबसे पहला काम हमें यह समझना होता है कि इसमें एक सही हेडिंग देना होता है कि आखिरकार रिपोर्ट हम किस चीज़ के बारे में लिख रहे हैं। तो ये रहा आपका हेडिंग वोटर्स अवेयरनेस, ठीक है, मतदाताओं का जागरूकता। लिखने वाले का नाम जो यहाँ पे मेंशन किया गया इसी को कहा जाता है बायलाइन। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी आता है। तो किसने लिखा है उसका नाम यहाँ पे रहेगा। ब्रैकेट में चाहे तो वहाँ पे पदनाम भी लिख सकते हैं।
अब आगे देखते हैं, पहला काम करते हैं जगह लिखते हैं और फिर तारीख लिखते हैं। ठीक है, हेडिंग था फर्स्ट, बाय लाइन था सेकंड, प्लेस था थर्ड, फोर्थ है डेट। ये आपका फॉर्मेट पार्ट हो गया। और जैसे ही आपका डेट लिखना खत्म होता है, जहाँ पे वर्ड्स लिखना ज़रूरी नहीं है, हम लोग सीधा स्टार्ट करते हैं वहाँ पे अपने फर्स्ट पैराग्राफ को। तो फर्स्ट पैराग्राफ में मैंने यहाँ पे लिखा है, last month the electoral literacy club of our school organise voters awareness programme. तो क्या हुआ, कब हुआ, कहाँ हुआ, ये पहले बता देते हैं। तो पिछले महीने ईएलसी क्लब जो कि हमारे स्कूल का है, उसने वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम कंडक्ट कराया in the school campus, school के अंदर। Mister Rajendra Prasad, the secretary of the club, directed the programme with the help of other teachers and student volunteers. और स्कूल के एक वरीय शिक्षक का नाम कुछ भी आप ले सकते हैं, काल्पनिक भी हो सकता है, जैसे मैंने यहाँ पे यूज़ किया है मिस्टर राजेंद्र प्रसाद। उन्होंने इसको दिशा निर्देश दिया और वो सेक्रेटरी की हैसियत से काम कर रहे थे। शिक्षकों और विद्यार्थियों की मदद से उन्होंने इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज किया। इसमें अब क्या-क्या हुआ, तो फर्स्ट पार्ट में आपको लिखना होता है क्या, कब, कहाँ, और सेकंड पार्ट में आपको लिखना होता है कैसे। ठीक है, तो अब कैसे पे फोकस करते हैं। सेकंड पैराग्राफ में a model of EVM machine was made. तो ईवीएम मशीन का एक मॉडल तैयार किया गया था, वो गट्टे से हो सकता है, कागज से हो सकता है, जैसा भी, उतना डिस्क्रिप्शन देने की जरूरत नहीं है, बस मॉडल आपने तैयार किया ईवीएम का। And a setup of election room was decorated, और एक इलेक्शन का कमरा भी तैयार किया गया। The new voters were explained why elections are important, और जो नए वोटर्स थे उनको एक्सप्लेन किया गया कि क्यों चुनाव ज़रूरी है फॉर अ डेमोक्रेटिक नेशन, एक लोकतांत्रिक देश के लिए। What are the voting processes are, और वोटिंग प्रोसेसेस क्या है, क्या क्या प्रक्रिया इसमें आती हैं। Then the young voters are, sorry were guided into the voting compartment. फिर जो नए वोटर्स हैं उनको वोटिंग कंपार्टमेंट, मतदान प्रकोष्ठ में अंदर भेजा जाता है। And they were given an opportunity to participate in a mock vote experience, और उन सब बच्चों को जो 18 वर्ष पार कर चुके हैं, नए वोटर हैं, पहली बार वोट देंगे, उनको मौका दिया गया कि वो जाके एक मॉक वोट, मतलब कृत्रिम वोट दे जाके, तो उनको पूरा प्रोसेस समझाया जाता है। लास्ट पैराग्राफ छोटा सा, overall it was an enlightening programme, सब मिला के ये बहुत ही प्रकाशमान प्रोग्राम था। As over 50 of new voters got to understand voting process, क्योंकि इसमें 50 से ज़्यादा जो वोटर्स हैं उन्होंने सीखा, नए वोटर ने, कि वोटिंग का प्रोसेस कैसा होता है, प्रक्रिया क्या है, उसका इंपॉर्टेंस क्या है, महत्व क्या है। तो इस सबसे छोटा सा रिपोर्ट आपने तैयार किया 3 नंबर के लिए। तो स्ट्रक्चर, फॉर्मेट, क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है, सब आपको बता दिया गया। फिर भी अगर आपको डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाके आप अपने डाउट को रख सकते हैं, मैं उसको क्लियर ज़रूर करूँगा।
अगला है नेक्स्ट क्वेश्चन आर्टिकल। तो आर्टिकल जो है ये भी अखबार के लिए लिखा जाता है और इसका उद्देश्य होता है जागरूकता फैलाना, ठीक है। तो किस चीज़ पे आपको ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे दो है, एक है या तो क्लाइमेट चेंज पे आप लिखिए जो कि मैंने यहाँ पे लिखा है, और दूसरा है वुमेन एम्पावरमेंट पे। तो वुमेन एम्पावरमेंट को फिलहाल छोड़ते हैं, हम लोग क्लाइमेट चेंज को देखते हैं। क्लाइमेट चेंज में किस तरह से हम लोग आर्टिकल लिख रहे हैं, तरीका क्या क्या है। तो अभी तक हम लोग फॉर्मेट स्ट्रक्चर दोनों चीज़ को हर बार ध्यान दे रहे हैं, यहाँ पे भी ध्यान देंगे। सबसे पहला काम है आपको एक सही हेडिंग दे देना। हेडिंग के बाद आता है बाई लाइन, और बाई लाइन के बाद हम सीधा आर्टिकल स्टार्ट करते हैं, इसमें डेट और प्लेस नहीं चाहिए। तो आर्टिकल में एक जानकारी के साथ स्टार्ट करेंगे, कोई न्यूज़ हो, कोई इन्फॉर्मेशन हो, और उसके बाद अगले पैराग्राफ में हम लोग कॉज इफेक्ट पे डिस्कशन करेंगे और लास्ट पैराग्राफ में सॉल्यूशन पे काम करते हैं। तो फिर से आपको बता दूं, फर्स्ट पैराग्राफ इंफॉर्मेशन बेस्ड होना चाहिए, सेकेंड पैराग्राफ कॉज कारण, इफेक्ट प्रभाव के ऊपर फोकस करेगा, और अंतिम पैराग्राफ जो है छोटा सा वो समाधान सॉल्यूशन की ओर फोकस करेगा। तो देखते हैं छोटा सा आर्टिकल तीन नंबर के लिए। In last hundred years the average global temperature of the planet has gone up by four degree centigrade. तो पिछले सौ साल में जो धरती का एवरेज तापमान है वो चार डिग्री से ऊपर हो चुका है। एंड इन नेक्स्ट हंड्रेड ईयर्स, और अगले सौ वर्षों में, इफ द पैटर्न कंटिन्यूज, अगर इसी तरह से गर्मी बढ़ती रही, millions of species will go extinct from the planet. तो हज़ारों लाखों प्राणियाँ जो है, प्राणी धरती पर से एक्सटिंक्ट हो जाएंगे, मतलब विलुप्त हो जाएंगे। द रीजंस आर ऑब्वियस, और कारण जो है बिल्कुल जाहिर है, ऐसा क्यों होगा। द रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन, तो पहला है कि पूरी दुनिया में all around the world industrialisation बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, ठीक है। दूसरा है डिफॉरेस्टेशन, जंगल की कटाई, और है increasing carbon emission rate globally, कि दुनिया में चारों तरफ बहुत ही ज़्यादा कार्बन इमिट कर रहे हैं हम लोग, पेट्रोल डीजल कोयला लकड़ी सब कुछ जला के। द कंसिक्वेंसेस आर डिवेस्टेटिंग, और इसका जो परिणाम है वो बहुत ही खतरनाक होगा। The rain pattern has changed, अब प्रभाव देख रहे हैं, जो रेन पैटर्न है वो चेंज हो चुका है, जिस महीने में बारिश होनी चाहिए होती नहीं है, और बाद में जो है तेज़ बारिश हो जाती है। Grasslands are changing into deserts, जो नॉर्मल ज़मीन है वो रेगिस्तान में बदल रहा है। ग्लेशियर्स आर मेल्टिंग, हिमखंड जो हैं पिघल रहे हैं, पानी का लेवल बढ़ रहा है। There will be a severe shortage of food, और अगर ऐसा ही चलता रहा तो आगे चल के खाने का बहुत ज़्यादा किल्लत होगा। And diseases like cancer will become very common if nothing is done, और कैंसर जैसी बीमारियां बहुत ही आम हो जाएंगी अगर जल्द से जल्द कुछ किया नहीं गया। तो यहाँ पे आपने देखा कि कॉज और इफेक्ट, कारण और प्रभाव का चर्चा किया गया है।
बहुत ही शॉर्ट में। अब लास्ट में आते हैं समाधान की ओर। तो आर्टिकल का अंतिम पैराग्राफ जो है वो हमेशा सॉल्यूशन या एडवाइस की ओर जाएगा। It is high time that all the governments of the world make a policy of eco friendly industrialisation. ये ज़रूरी है कि दुनिया का सारा सरकार, सिर्फ एक सरकार नहीं, सारा सरकार मिलके एक पॉलिसी बनाए किस चीज़ का, इको फ्रेंडली इंडस्ट्रियलाइजेशन, कि आप इंडस्ट्री फैक्ट्री चलाइए पर वो कैसा होना चाहिए, वो होना चाहिए इको फ्रेंडली, पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाने वाला। एफॉरेस्ट्रेशन, दूसरा काम जो ज़रूरी है वो है जंगल का रोपना, जंगल को बसाना। Afforestation should be promoted world wide, पूरी दुनिया में। And pollution of all type should be curbed, और हर तरह का जो पॉल्यूशन है उसको कर्ब, कर्ब करना मतलब रोकना, कम करना, यूजिंग साइंटिफिक टेक्निक्स। और इसमें जो है साइंस का मदद लेना चाहिए प्रकृति और पर्यावरण को बचाने के लिए। तो इस तरह से छोटा सा आर्टिकल लिख के तैयार हुआ 3 मार्क्स का। तो ये था आपका पूरा का पूरा राइटिंग सेक्शन, जिसमें नोट मेकिंग और समरी राइटिंग भी शामिल था, कंप्रिहेंशन वाला पार्ट। तो इस पार्ट में इतना ही, और तुरंत से आपको मिल जाएगा इस वीडियो का पार्ट 3, जहां पे हम लोग देखेंगे लिटरेचर। तो अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, कुछ समस्या है, कुछ और आप चाहते हैं तो कमेंट करिए, हम लोग आप तक मदद पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो एग्ज़ाम के लिए ऑल the best, जम के पढ़िए, बहुत सारा लिखने की प्रैक्टिस रखिए और एग्ज़ाम में अच्छे अंकों से आप उत्तीर्ण होइए। तो लिटरेचर का आंसर मेरा तैयार है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। पार्ट 3 में जाने के पहले थोड़ा मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो आंसर्स है मैंने जानबूझ के थोड़ा छोटा रखा है ताकि वीडियो का लेंथ छोटा हो और जो एवरेज बच्चे हैं वो अच्छे से एग्ज़ाम लिख पाएँ। जो अच्छे बच्चे हैं, जो 80 प्लस टारगेट चाहते हैं, वो मैं पहले अलर्ट आपको दे दूं कि जो क्वेश्चन यहाँ पे लिखा गया है बिल्कुल बेसिक है, आपको इससे बड़ा आंसर लिखना पड़ेगा, ठीक है, लगभग 1.5 गुना 2 गुना बड़ा आंसर आपको लिखना पड़ेगा। और जो कमज़ोर बच्चे हैं उनके लिए ये आंसर्स बिल्कुल उपयुक्त है कि वो आसानी से पास कर जाएं। तो आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। बहुत ही जल्द इसी चैनल के माध्यम से आपको हर चैप्टर का important questions full size length में आपको उपलब्ध कराया जाएगा। तो फिलहाल के लिए जो अच्छे बच्चे हैं वो निराश ना हो, बट एवरेज बच्चे जो हैं आप इतना लिख के पढ़ के तैयार रहें कि एग्ज़ाम में कम से कम 60-70 नंबर तो आपको आ ही जाए। चलिए इस डिस्क्लेमर के बाद अब मैं आगे बढ़ता हूँ। क्वेश्चन नंबर 46 लिटरेचर से है, what happened to William Douglas, ठीक है, at Y M C A when he was 11 years old. तो विलियम डगलस नाम पढ़ते ही आपको चैप्टर याद आ जाना चाहिए कि डीप वाटर चैप्टर है। तो 11 वर्ष का जब वो था उसके साथ क्या हुआ, आंसर ले रहे हैं। When Douglas was 11 years old, he joined YMCA pool to get rid of his fear of water. जब विलियम डगलस 11 साल का था उसने क्या ज्वाइन किया, YMCA pool, ताकि वो अपने पानी के डर को ख़त्म कर सके। आपको याद होगा जब वो 3-4 साल का था, कैलिफोर्निया के बीच में डूबते डूबते बचा था, उसके अंदर डर आ गई थी पानी के लिए, और उस डर को ख़त्म करने के लिए वो अब आया है YMCA pool.
One day while he was waiting for others to come, जिस दिन वो पहुंचा, वो दुर्घटना हुई, वो पूल में सबसे पहले पहुंच गया था, वो दूसरे के आने का वेट कर रहा था। तभी a teenager came and threw him into the pool. एक 18 वर्ष का लड़का आता है, उसको उठा के पानी में फेंक देता है मजाक में। ही नियरली गॉट ड्राउंड, और जब वो पानी में गया तो लगभग डूब ही गया। ये जो वर्ड आपको ड्राउंड दिख रहा है इसका मतलब होता है पानी में डूब जाना। कोई नॉन लिविंग थिंग डूबती है उसके लिए वर्ड होता है सिंक, लिविंग थिंग डूबता है तो उसके लिए वर्ड है ड्राउन, ठीक है। Since that day he developed hydrophobia, और उसी दिन से उसके अंदर पानी का खौफ बैठ जाता है, हाइड्रोफोबिया, फियर फॉर वाटर। तो ये आपका छोटा सा सिंपल सा आंसर है ताकि आप इसको लिख के अच्छे से पास कर जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did M Hamel put on his special dress? M Hamel जो हैं उन्होंने अपना स्पेशल ड्रेस क्यों पहना है? तो चैप्टर नंबर 1 है द लास्ट लेसन, आंसर देखते हैं। That day M Hamel put on his special green coat pant. तो उन्होंने क्या स्पेशल पहना था ये भी बता देंगे, green coat pant and the black silk hat, और काला रंग का सिल्क का हैट पहना था। It was because it was his last day at the school, वो इसलिए क्योंकि ये आज उनके स्कूल का आखिरी दिन था। As an order from Berlin had come, क्योंकि बर्लिन से एक आदेश आया था, जर्मनी का कैपिटल है बर्लिन, आप जानते होंगे, that from the next day, क्योंकि अगले दिन से only German would be taught in the schools of Alsace, क्योंकि एल्सेस जहां वो लोग रह रहे थे वहां पे कल से सिर्फ जर्मन भाषा में पढ़ाई होगी, फ्रेंच भाषा में पढ़ाई होगी नहीं। तो ये लास्ट डे था एम हेलम का। तो अच्छे बच्चे यहाँ पे जोड़ सकते हो कि उनको फेयरवेल देने के लिए बहुत सारे विलेजर्स आए थे, सब लोग दुखी थे, ये सब पार्ट भी ऐड कर दो तो आपका आंसर को मिल जाएगा एक अच्छा सा लेंथ। अगला आते हैं question number 48, what do the parting words you soon Amma of the poetess and her smile signify? अम्मा फिर मिलते हैं, ये वाक्य और उन्होंने जो लंबा स्माइल दिया था कमला दास ने, इसका क्या अर्थ निकलता है, ये क्वेश्चन है। आंसर देखते हैं। When Kamala Das was parting from her mother, जब कमला दास अपनी माँ से जुदा हो रही थी, पार्टिंग का मतलब यहाँ पे पार्टी करना नहीं है, जुदा होना है। From her mother she said, वो कहती है सी you soon अम्मा, माँ फिर मिलते हैं। And she passed a long smile, और वो लंबा मुस्कान देती है। क्यों? It was because Kamala Das hope to see her mother again, क्योंकि उसे उम्मीद था कि वो दोबारा जब लौटेंगी अपनी माँ को दोबारा देख पाएंगी। When she returns back and behind her smile, और उनके स्माइल के पीछे, बिहाइंड का मतलब क्या है यहाँ पे, पीछे, she was hiding her pain, वो अपने दर्द को छुपा रही थी, एंड फियर, अपने डर को छुपा रही थी, that she did not want to express in front of her old mother, जो अपनी माँ के सामने, बूढ़ी माँ के सामने वो व्यक्त नहीं करना चाहती थी। तो क्या डर था ये आप जोड़ दो वहाँ पे। ये डर था कि उनकी माँ बूढ़ी हो चुकी हैं, बहुत जल्द मर जाएंगी और वो दुनिया में अकेली रह जाएंगी।
ये सब आप जोड़ते हैं तो आपका आंसर को लेंथ मिल जाता है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 49 को देखते हैं। What did Charlie claim for in the third level? Charlie जो है थर्ड लेवल में क्या क्लेम करता है, क्या दावा करता है? तो थर्ड लेवल चैप्टर में हम लोग हैं। In the chapter the third level the protagonist, protagonist मतलब मुख्य किरदार जो है, claims that he had gone to the third level at the Grand Central Station. वो कहता है कि वो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन का थर्ड लेवल तक पहुंच गया था। That did not exist, पर सच्चाई में वो तो मौजूद था ही नहीं, फॉर the other people, दूसरे लोगों के लिए। He says that from the second level, वो बताता है कि वो सेकेंड लेवल पे था। He went into a corridor, वो एक कॉरिडोर में जाता है, that took him out to the third level, जो उसे थर्ड लेवल तक बाहर लेके जाता है। And he wanted to go to Galesburg, और वो गैल्सबर्ग जाना चाहता था, दो टिकट मांगता है, but he did not have the currency of that time, पर उसके पास उस ज़माने का पैसा नहीं था, सो ही could not, इसलिए वो बाहर नहीं जा सका इस दुनिया से उस दुनिया में, या इस समय से उस समय में। तो ये आपका रेफरेंस आंसर है, इसके आसपास और जोड़ो, आंसर को लेंदी बनाओ, अच्छे मार्क्स लाओ। नेक्स्ट आते हैं question number 50, why do rural people make road side stand? तो गांव के जो लोग हैं वो रोड साइड स्टैंड क्यों बनाते हैं? तो ये रोड साइड स्टैंड पोएम से लिया गया क्वेश्चन है। The rural people makes road side stand by the highways, ये लोग हाईवे के किनारे अपना छोटा छोटा दुकान बसाते हैं। As they think that out of thousands of selfish cars, क्योंकि उनको लगता है कि हज़ारों स्वार्थी कार्स में, तो यहाँ पे पोइटिक डिवाइस है ट्रांसफर्ड एपिथेट, ठीक है, जानते हो तो अच्छी बात, नहीं जानते तो कोई बात नहीं। तो हज़ारों अमीर लोग जहाँ से गुजरते हैं, some would stop and buy their goods, उनमें से कुछ लोग तो कम से कम रुकेंगे और उनके दुकान से सामान खरीदेंगे। But the rich people show apathy towards them, लेकिन जो अमीर लोग हैं वो इन गरीबों के लिए असहानुभूति दिखाते हैं। None of them stop to buy anything from the poor road side stand shopkeepers, हज़ारों अमीर लोगों में से कोई भी नहीं रुकता है उन गरीबों के दुकान से कुछ भी खरीदने के लिए। तो क्या वो बेचते थे, आपको याद होगा, गोल्डन स्क्वैश, वाइल्ड बेरीज, ये सारा आप चाहो तो ऐड कर लो। The rich people should show class discrimination, तो यहाँ पे जो रिच पीपल हैं वो क्या दिखा रहे हैं, क्लास डिस्क्रिमिनेशन, मैं अमीर हूँ तुम गरीब हो, तुम्हारे पास मैं कुछ नहीं खरीदूंगा, ये वाला फीलिंग को क्या बोलते हैं, क्लास डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव। Against the road side stand people, तो गरीबों के खिलाफ वो क्लास डिस्क्रिमिनेशन दिखा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है question number 51, in what condition do the bangle makers of Firozabad live? Firozabad के जो लोग हैं वो किस माहौल में रहते हैं? Why can't they come out of the state of poverty, और वो क्यों अपनी गरीबी से बाहर नहीं आ पा रहे हैं? आंसर देखते हैं। The bangle makers of Firozabad lived in an inhuman condition, तो यहाँ के जो लोग हैं वो अमानवीय कंडीशन में रह रहे हैं। There was no drainage और सूवेज फैसिलिटी, वहाँ पे नाला वगैरह भी नहीं है, सफाई का कोई उपाय नहीं है। And not even drinking water, पीने का साफ पानी भी नहीं है। Facilities in the slum of Firozabad, तो फिरोजाबाद में वहाँ पे इन सब में से कुछ भी नहीं है। They were trapped in the vicious circle, ये वर्ड आपको ज़रूर लिखना होगा, दुष्चक्र। They were trapped in a vicious circle, वो लोग एक दुष्चक्र में फंसे हुए थे। Made by the upper class people, जो अपर क्लास पीपल थे, साहूकार्स, middleman, policeman, keepers of law, bureaucrats, ये वर्ड अगर आप याद रख सको तो ऐड कर दो। And were forced to live a life of poverty, और वो मजबूर किए जाते थे कि वो गरीबी में अपना जीवन जिए, एंड इलिटरेसी, असाक्षरता में अपना जीवन जिए। Most of the people use to become blind here, और ज़्यादातर जो लोग हैं यहाँ पे अंधे हो जाते थे ग्लास पाउडर के कारण। और अंतिम प्रश्न पे हम लोग आते हैं, क्वेश्चन है आपका, how did doctor Sadao help the American soldier? Doctor Sadao ने जो अमेरिकी सैनिक था उसका मदद कैसे किया था? तो आपको याद आ गया होगा, द एनिमी चैप्टर है, डॉक्टर सदाओ वहां से थे। आंसर है doctor Sadao and Hana found the US navy man in the sea shore. तो डॉक्टर सदाओ और उनकी पत्नी हाना, ये दोनों यूएस नेवी मैन को पाते हैं कहाँ पे? समुद्र के किनारे। He was shot at the back, तो यहाँ पे जो वर्ड शॉट है इसका मतलब छोटा नहीं है, इसका मतलब है गोली लगना। तो उस आदमी को गोली लगी थी, कहाँ पे लगी थी? पीठ पे, at the back, and was badly wounded, और वो बुरी तरह से घायल था। वुंडेड मतलब घायल होना, जख्मी होना। Doctor Sadao carried him into his house, तो डॉक्टर सदाओ ने कैसे मदद किया? सबसे पहला काम तो किया उसको अपने घर ले गया। एंड ऑपरेटेड अपॉन हिम, दूसरा काम क्या किया, उसका ऑपरेशन किया, सर्जरी किया। The couple nurse the enemy for seven days, और दोनों हस्बैंड वाइफ ने मिलकर उसका इलाज किया, देख रेख किया, रख रखाव किया सात दिनों तक इन द हाउस. आप यहाँ पे जोड़ सकते हैं कि नौकर ये बात पसंद नहीं करते थे, नौकर ने विरोध किया था, फिर भी नौकर का विरोध का परवाह किए बिना वो लोग इसका रख रखाव करते हैं। And finally doctor Sadao helped him to escape out of Japan safely, और इतना ही नहीं, अंत में डॉक्टर सदाओ ने उसको मदद किया कि वो जापान से सुरक्षित बाहर भी निकल जाए। तो प्यारे विद्यार्थियों, इस तरह से मैंने आपको नटशेल में सारा आंसर्स दे दिया है और उम्मीद करता हूँ कि ये आंसर्स आपको बहुत काम में आएगा और आप इसको अच्छे से लिखिए, पढ़िए, याद करिए और वीडियोस के लिए इंग्लिश के बाकी विषय के इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you, all the best for your exams.